ये देखिए कितना सॉफ्ट और केक हमारा बना हुआ है, बहुत ही सॉफ्ट है। देखिए मैं इसको दबा के दिखा रही हूँ। इसको मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से डेकोरेट भी किया हुआ है। बस ऐसे ही मैंने दिखा दिया आप लोगों को, वरना मैं इस रेसिपी में आपको डेकोरेशन नहीं बता रही हूँ। सिर्फ केक मैंने इसे दिखा दिया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो यहाँ मैंने सबसे पहले एक हैवी बॉटम का, जिसका बॉटम मतलब हैवी हो, वो बर्तन आप लेना है, उसको रख देना सबसे पहले प्रीहीट होने के लिए। उसमें मैंने नमक डाला है और एक बर्तन रखने का स्टैंड, किसी भी तरह का वो स्टैंड डाल के इसको मीडियम फ्लेम पर कवर करके रख देंगे। अब आगे की प्रिपरेशन करते हैं। एक टिन लेना है, जिसमें भी केक हमें बनाना है वो केक टिन लेना है, उसको ग्रीस कर लेना है। किसी भी ऑयल या बटर से आप इसको ग्रीस कर सकते हैं। फिर मैंने इसी के साइज़ का एक बटर पेपर यहाँ लगाया है मैंने, और बटर पेपर लगाने से हमारा केक बहुत ही आसानी से डीमोल्ड हो जाता है। अगर बटर पेपर नहीं है तो आप यहाँ आटा भी डाल के या मैदा डाल के आप इसको झाड़ के निकाल सकते हैं। अब चलिए हम इसके वेट इंग्रेडिएंट्स क्या हैं उसको देख लेते हैं। ये वन थर्ड कप एट्टी एम एल के बराबर है और दही भी मैंने वन थर्ड कप ही लिया है, वो भी एट्टी ग्राम के बराबर है। अब इसको अच्छी तरह से हमें बीट कर लेना है। इतना अच्छा बीट करना है कि ये पूरी फ्लफ़ी बन जाएगी। ये देखिए यहाँ पूरी बन गई है मेरे ऑयल और दही को मिलाकर। अब एक ड्राई इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट्स हम क्या क्या लेना है उसके लिए एक अलग बाउल लेंगे दूसरा, और उसमें इसको छानना है हमें। तो एक कप मैंने मैदा लिया है और यहाँ कोको पाउडर लिया है मैंने वन फोर्थ कप, यानी ट्वेंटी ग्राम के बराबर है ये। इसको थोड़ा सा मैं छान के थोड़ा सा स्पेस बना लूँगी, फिर इसमें दूसरी और चीज़ें डालूँगी। यहाँ शुगर लेना है, कप लिया है और प्लस दो टेबल स्पून यहाँ शुगर है। पाउडर शुगर को मैंने नॉर्मल जो शुगर होती है उसी को मैंने घर में पाउडर बना लिया है। अब यहाँ बेकिंग पाउडर लेना है। बेकिंग पाउडर मैंने वन टीस्पून लिया है। बेकिंग सोडा लेना है वन फोर्थ टी स्पून। अब इसको पूरा अच्छी तरह से छान लेना। अच्छा, इसको छानना सीव करना बहुत ही ज़रूरी है, उससे हम इसमें एयर फॉर्म हो जाती है तो हमारा केक बहुत ही अच्छा बनता है। इसमें देखिए जो भी थोड़े खड़े खड़ी चीज़ें रह जाती है उसको मैश दबा दबा के प्रेस करके पाउडर अच्छी तरह निकाल लेना, बाकी चीज़ें हमें डिस्कार्ड कर देना है। अब यहाँ देखिए कितना अच्छा फ्लफ़ी हमारा आटा तैयार हो गया है पूरा मिक्सचर। अब जो दही भी फेंट के रखा था ना, उसकी तरफ आते हैं। यहाँ मैंने देखिए कॉफ़ी और वाटर को मिक्स करके रखा था। मैंने कॉफ़ी ली थी वो डेढ़ चम्मच और गर्म वाटर लिया था वो भी डेढ़ चम्मच मिला के रखा था। अब यहाँ बटर मिल्क भी मैंने डाला है। बटर मिल्क में भी पहले मैंने इसे प्रिपेयर कर दिया था।
आधा कप दूध लिया था और एक चम्मच उसमें मैंने विनेगर डाल के उसको रख दिया था, जिससे वो बटर मिल्क तैयार हो गया। अब मैंने सब डाल दिया, वेट इंग्रेडिएंट्स पूरे मेरे रेडी हो गए। अब यहाँ जो मैंने पाउडर मिक्सचर बना के रखा था उसको अब इसमें मिक्स करेंगे। अब देखिए इसमें डाला है मैंने, इसको कट एंड फोल्ड करके इसको मिक्स करना है। अच्छा थोड़े थोड़े इसमें मिक्सचर अपने डालना है, एक साथ पूरे नहीं डाल देना, नहीं तो वो लम्स पड़ जाएंगे इसमें, तो मुश्किल होगी ज़रा। तो थोड़े थोड़े डालते जाना है, ऐसी कट एंड फोल्ड की तरह से दबाते हुए उसको एक स्मूथ बैटर तैयार करना है हमें। यहाँ देखिए मैं ए और एक ही डायरेक्शन में करना है इसको, अलग अलग डायरेक्शन में नहीं घुमाना है बार बार। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ सेम इसी तरीके से करिएगा। और देखिए एक मेरा स्मूथ बैटर तैयार हो गया है। यहाँ पर कितना अच्छा स्मूथ दिख रहा है, एक भी लम्स इसमें नज़र नहीं आ रहे हैं। यहाँ बैटर हमारा रेडी हो गया। अच्छा, बैटर की पहचान ये है कि ये रिबन फॉर्म में इसको जब आप गिराएंगे तो ऐसे गिरेगा, ठीक है। अब जो हमने ग्रीस करके रखी थी टीन, उस टीन में इसको डालना है मिक्सचर को अपने। ज़्यादा ये इसकी थिकनेस ऐसे ही कंसिस्टेंसी जो है तो बैटर की ऐसे ही रहनी चाहिए, जो बैटर फॉर्म में गिरे इस तरह से। बहुत थिक भी नहीं होना चाहिए, बहुत ही लिक्विडी फॉर्म में भी नहीं होना चाहिए। अब यहाँ देखिए इसको डालने के बाद इसको टैप करना है, क्योंकि इसमें जो भी एयर्स होगी ना वो निकल जाएगी टैप करने से। अब इसको बहुत ही केयरफुली, जो हमारा बर्तन है बहुत ही गर्म होता है, जो मैंने पहले से प्रीहीट करने के लिए रखा था ना, अब उसमें ये संसी के ज़रिए मतलब हेल्प से हम इसमें डाल देंगे और इसको फोर्टी मिनट्स तक, फोर्टी मिनट्स तक इसको हमें जो है तो नहीं छूना है। किसी हैवी मतलब ऊपर से कुछ हैवी वेट रख देंगे और उसको फोर्टी मिनट्स तक डाल के छोड़ देंगे ऐसे ही। फोर्टी मिनट्स के बाद मैं इसको चेक करूँगी। अब यहाँ मैं फ्लेम दिखा रही हूँ ना, फ्लेम इतनी फ्लेम में रखना है। यहाँ फोर्टी मिनट्स हो गया, मैं खोल रही हूँ। देखिए वाह माशाल्लाह कितना अच्छा तैयार हो गया है हमारा यहाँ केक। देखिए मैं इसको टूथपिक डालकर चेक कर रही हूँ, ज़रा भी अंदर कच्चापन नहीं है, पूरा अंदर तक अच्छी तरह से पक गया है। अब इसको निकाल कर ना एक रैक पे रख देंगे ताकि यह ठंडा हो जाए। ठंडा करने के लिए जब इसको रखेंगे तो इसमें ऊपर से किसी कपड़े से, टॉवल वॉवल से इसको कवर कर देना था, नहीं तो ऐसा खुला छोड़ देंगे ना तो इसमें ऊपर से टाई मतलब सख्त हो जाता है। और कवर करके रखेंगे सख्त नहीं होगा। अच्छा, ठंडा होने के बाद इसको डीमोल्ड करना है हमें। यहाँ ठंडा हो गया है, अब यहाँ देखिए मैं डीमोल्ड कर रही हूँ। कितनी आसानी से देखिए ये निकल गया हमारा केक। ये अब इसमें बटर पेपर है, उसको निकाल के साइड में फेंक डाल देंगे। देखिए कितना फ्लफ़ी, कितना सॉफ्ट हमारा केक बन के रेडी हुआ है। इसी तरह से आप लोग भी अपने घर में ट्राई करिए। आराम से किसी भी हैवी बॉटम में गैस पे बना सकते हैं, कोई तंदूर की ज़रूरत नहीं।
मेरी केक की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।